Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं आंचल और स्वागत है मेरे चैनल पे जिसका नाम है dehradunibuwari। आज की वीडियो में गर्ल्स मैं शेयर करने वाली हूं, अगर आप न्यूली मैरिड हैं या आपकी शादी होने वाली है या फिर आप न्यू बिगनर हैं, makeupkit लेना चाहते हैं तो कौन-कौन से एसेंशियल प्रोडक्ट हैं जो आपके makeupkit में होने चाहिए, कम से कम रेट में आप किस टाइप से अपनी makeupkit रेडी कर सकते हैं और जो भी बेसिक प्रोडक्ट हैं वही आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। क्योंकि अगर आप मार्केट जाएंगे तो इतने प्रोडक्ट हैं, अगर आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, बिगनर हैं, अगर आप मार्केट जाते हैं तो आपको इतने प्रोडक्ट वहाँ देखने को मिलेंगे कि आपको समझ ही नहीं आएगा कि आपको कौन से लेने हैं अपने स्किन के अकॉर्डिंग, कौन से नहीं लेने हैं। तो आज की वीडियो आप लास्ट तक ज़रूर देखें, उससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि आपकी स्किन के लिए कौन सा प्रोडक्ट ज़रूरी है और किसके बिना आपका काम चल जाएगा। तो और साथ ही साथ मैं आज एक ऐसा प्रोडक्ट आपके साथ शेयर करूंगी आज की वीडियो में जिससे आपके तीन से चार काम सिंगल प्रोडक्ट से हो जाएगा, जो मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, बट उसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा। टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। नाउ फर्स्ट है makeupkit और वैनिटी बॉक्स। जब भी आप अपने लिए मेकअप प्रोडक्ट ले रहे हैं उससे पहले आप अपने एक अच्छा सा स्पेशियस और एक सुंदर सा वैनिटी बॉक्स और makeupkit ले सकते हैं, जिसमें आप अपना मेकअप का जितना भी खजाना है उसमें उसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। आप चाहें तो इसकी जगह पे पाउचेज भी ले सकते हैं, जिन पाउचेज में दो से तीन कंपार्टमेंट होते हैं, तो काफ़ी इजी होता है यूज़ करना उनको। और अगर आप ट्रैवल में, ट्रैवलिंग में जा रहे हैं अपने हस्बैंड के साथ, हनीमून पे जा रहे हैं या कभी घूमने जा रहे हैं, तो उसको काफ़ी कैरी करना भी काफ़ी इजी होता है, जगह भी कम लेते हैं और यूज़ करना काफ़ी इजी होता है, क्योंकि दो से तीन कंपार्टमेंट होता है तो चीज़ें उसमें डिवाइडेड रहती है, तो ढूंढने में कभी भी कहीं आप बाहर जा रहे हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। नाउ makeupkit में जो हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट जाने वाला है वो है हमारा मॉइस्चराइज़र। आप सब जानते हैं कि मॉइस्चराइज़र कितना ज़रूरी है हमारे स्किन के लिए, फेस के लिए। तो यहाँ पे जो मॉइस्चराइज़र है वो आप अपनी स्किन के अनुसार यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका ऑयली फेस है या ड्राई स्किन है तो उसके अकॉर्डिंग आपको लेना है। अगर आप डेली रूटीन में अपना हैवी मेकअप नहीं चाहते हैं तो जो टिंटेड मॉइस्चराइज़र्स होते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। अब बहुत से सोचते होंगे कि टिंटेड मॉइस्चराइज़र क्या होता है। जैसे लैक्मे की अभी एक क्रीम कुछ टाइम पहले लॉन्च हुई है, लैक्मे लूमी क्रीम, क्योंकि ये एक ऐसी क्रीम होती है जिसमें highlighter with foundation moisturiser mix होता है, जिसको लगाने से क्या होता है इंस्टेंटली ग्लो आ जाता है। उसके बाद आपको कुछ भी करने की नीड नहीं होती, कोई फाउंडेशन या कॉम्पैक्ट पाउडर लगाने की कोई नीड नहीं होती है। और अगर आप चाहें तो आप बीबी क्रीम और सीसी क्रीम के साथ भी जा सकती हैं।
Now next product है हमारा सनस्क्रीन। ब्राइडल के makeupkit में सनस्क्रीन भी उतनी इंपॉर्टेंट है जितना हमारा मॉइस्चराइज़र, क्योंकि अगर आप अपने हस्बैंड के साथ कहीं बाहर जा रहे हैं, कहीं मार्केट घूमने जा रहे हैं या हनीमून पे गए हुए हैं, तो आपके पास सनस्क्रीन ज़रूर होनी चाहिए ताकि जाने से पहले आप अपने ऑल ओवर फेस पे, अपने हैंड्स पे सनस्क्रीन लगा सकें। क्योंकि क्या होता है, जब भी हम बाहर जाते हैं, अगर हमने कोई भी सनस्क्रीन नहीं लगाई है तो उससे कि जो अल्ट्रा वायलेट रेज होती हैं वो सीधा हमारे फेस पे पड़ती है, उससे हमारे टैनिंग का इशू हो जाता है, सनबर्न का इशू हो जाता है। तो उससे बचने के लिए बहुत अच्छा है कि आप अपने पास हमेशा सनस्क्रीन रखें और जब भी आप बाहर जा रहे हैं, सनी डे का एंजॉय लेने जा रहे हैं, तो उससे पहले आप ऑल ओवर सनस्क्रीन अपने फेस पे लगा सकते हैं। आप वैसे तो मार्केट में हमारे 15 टू 60 एस पी एफ के सनस्क्रीन इजीली मिल जाते हैं, बट आपके लिए जो बेस्ट है वो एस पी एफ 40 से ऊपर सनस्क्रीन आप ले सकते हैं। जो एस पी एफ 40 से ऊपर वाले सनस्क्रीन जितने भी होते हैं वो ज़्यादा देर तक हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करते हैं सनरेज से। प्रोडक्ट है प्राइमर। अगर आप चाहते हैं कि आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहे, लॉन्ग लास्टिंग रहने के साथ साथ अगर आपने हैवी मेकअप किया है तो आपकी स्किन भी डैमेज ना हो, तो आप बिल्कुल इसके लिए प्राइमर यूज़ कर सकते हैं। प्राइमर यूज़ आपको मेकअप से पहले करना है। जैसे आप फाउंडेशन लगा रहे हैं तो फाउंडेशन से पहले आपको प्राइमर लगाना होता है। उससे क्या होता है, आपकी स्किन के जो पोर्स होते हैं वो क्लोज़ हो जाते हैं और जब भी आप उसके बाद अपना फाउंडेशन यूज़ करते हैं तो जो भी हमारे हैवी मेकअप में जितने भी हमारे केमिकल्स होते हैं वो हमारी स्किन को डैमेज नहीं करते हैं और जिससे हमारे पिंपल्स और मुहासे नहीं होते हैं। अगर आप डायरेक्ट फाउंडेशन अपनी स्किन पे लगाते हैं तो कहीं ना कहीं जो केमिकल होते हैं वो हमारी स्किन को डैमेज करते हैं, जिसके कहते हैं कि आपकी स्किन में कभी भी पिंपल्स या मुहासे इस टाइप के केमिकल जो प्रोडक्ट होते हैं उनका कोई भी हार्मफुल इफेक्ट ना हो। तो जब भी आप मेकअप करते हैं, हैवी मेकअप करते हैं स्पेशली, तो आप प्राइमर का यूज़ ज़रूर करें। और मैं यहाँ पे यूज़ करती हूँ नायका का प्रेप मी अप। ये काफ़ी अच्छा है। इसको लगाने से आपको उसी टाइम इंस्टेंटली एक स्मूथ सा फेस मिलता है, जिसके बाद आपका जो मेकअप है काफ़ी फ्लोलेस होता है। तो अगर आप हैवी मेकअप कर रहे हैं तो बिल्कुल आप यूज़ कर सकते हैं, बट डेली मेकअप पे इसको अवॉइड करें। हैवी मेकअप जब आप कर रहे हैं तभी आपको इसको यूज़ करना है। तो इसके लिए आप अपने makeupkit में इसको छोटा सा पैक इसका बिल्कुल रख सकते हैं। नाउ जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है जो आपके makeupkit में जाने वाला है वो है फाउंडेशन और कंसीलर। ये डिपेंड करता है आपके स्किन टोन पर। आप अगर आपके फेस पर आपकी स्किन टोन अनइवन है, आपके डार्क सर्कल्स हैं, आपके ब्लैक हेड्स हैं, तब इस टाइप के स्किन पर आप कंसीलर आपके लिए मस्ट है। आपको सबसे पहले आपने जैसे फाउंडेशन से पहले आपको कंसील करना होगा, उसके बाद आप फाउंडेशन लगाएंगे, then आपको कॉम्पैक्ट करना होगा, तभी आपका जो बेस है बिल्कुल फ्लॉलेस आएगा। अगर आप डायरेक्टली उस पर फाउंडेशन कर देते हैं तो कुछ ही देर बाद थोड़ा सा ग्रे शेड हो जाएगा और जिससे आपके जो ब्लैक डार्क सर्कल्स वाले पार्ट होंगे वो अलग से शाइन करेंगे। तो उससे बेस्ट है कि आप सबसे पहले अपने जो डार्क सर्कल्स पार्ट है या अनइवन स्किन टोन है वहाँ पे आप कंसील करें, कंसील के बाद फाउंडेशन, then आपको उस कॉम्पैक्ट पाउडर से उसको सील करना है। अब अगर आपकी फेस में कोई ऐसा इशू नहीं है, स्किन टोन नहीं है, डार्क सर्कल्स नहीं है, क्लियर स्किन है, then आप उसके लिए बहुत हल्के स्पॉट्स हैं सकते हैं फाउंडेशन से। मैं यहाँ पे जो यूज़ करती हूँ, मैं यहाँ पे फाउंडेशन यूज़ करती हूँ फिट मी मेबलिन का 115 फाउंडेशन, जो काफ़ी अच्छा है। ये आप पार्टीज़ के लिए रख, रख सकते हैं, पार्टीज़ में जा रहे हैं then आप इसको यूज़ कर सकते हैं। डेली में आप बीबी क्रीम, सीसी क्रीम या फिर लूमी क्रीम, जो मैंने लूमी मॉइस्चराइज़र, टिंटेड मॉइस्चराइज़र आपके साथ शेयर किया है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। कंसीलर यूज़ करती हूँ, मैं यूज़ करती हूँ ब्लू हेवन का, ये वनीला 101 शेड है और इसमें फुल कवरेज आपको ये देता है, इजीली ब्लेंड हो जाता है काफ़ी अच्छे से, मतलब फिंगर से टैप टैप करके इसको इजीली ब्लेंड कर सकते हैं। बट इसको आपको वहीं पे लगाना है जहाँ पे आपके डार्क स्पॉट्स हैं, अनइवन स्किन टोन है। बाकी आपको पूरे फेस में इसको लगाने की नीड नहीं है। अगर आप कभी कहीं जा रहे हैं, आप नहीं चाह रहे हैं कि आप हैवी मेकअप करें, फाउंडेशन कॉम्पैक्ट वगैरह यूज़ करें, तब डायरेक्टली आप इसको क्रीम मॉइस्चराइज़र के बाद आप डायरेक्टली इसको कंसीलर यूज़ कर लीजिए। कंसीलर आपको सिर्फ उसी पार्ट में लगाने हैं जहाँ पे आपका स्किन अनइवन है या कोई डार्क स्पॉट है। उसके बाद उसको फिंगर से टैप टैप करके उसको वहीं पे ब्लेंड कर देना है, then compact powder से then seal कर दीजिए ताकि वो बिल्कुल सेट रहे और आपको गर्मियों में लगा रहे हैं तो बिल्कुल भी वो मेल्ट ना हो, तो उसके लिए कॉम्पैक्ट पाउडर बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट प्रोडक्ट है हमारा कॉम्पैक्ट पाउडर। जैसे मैंने लास्ट पॉइंट में भी क्लियर किया कि अगर आप कोई भी फाउंडेशन लगा रहे हैं या कंसीलर कर रहे हैं तो उसके बाद ये मस्ट होता है कि आप उसको फेस पाउडर से या लूज़ पाउडर से उसको सील करें, क्योंकि अगर आप सील नहीं करेंगे तो कुछ ही टाइम बाद आपका जो मेकअप है वो मेल्ट हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं जैसा आपने मेकअप किया है वो बिल्कुल वैसे ही सेट रहे तो आप बहुत ज़रूरी है कि आप उसको फेस पाउडर से उसको बिल्कुल सील कर दें। फेस पाउडर हमारे जो मेकअप है उसको घंटों तक रखने में आपकी हेल्प करता है, कहीं से भी वो फिर मेल्ट नहीं होने देता। और अगर आपका कोई ऑयली एरिया है तो उस एरिया को मैटिफाई भी करता है। तो टचअप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा कॉम्पैक्ट पाउडर। ये कई शेड्स और फार्मूलाज में आता है। आप जब भी कोई फाउंडेशन ले रहे हैं, कोई बीबी क्रीम ले रहे हैं या कोई कंसीलर ले रहे हैं तो हमेशा अपनी स्किन टोन के अनुसार लें। अगर आप फर्स्ट टाइम ले रहे हैं, बहुत से ऐसे होते हैं कि जिन्होंने शादी से पहले कभी मेकअप नहीं किया रहता, ठीक है। जब हम फर्स्ट टाइम लेते हैं तो हो सकता है कि आपको इतनी नॉलेज ना हो, तो मैं क्लियर कर दूं, हर शेड अलग-अलग होता है, हर स्किन टोन के हिसाब से फाउंडेशन, बीबी क्रीम हर स्किन टोन के हिसाब से आती है। तो अगर आप फर्स्ट टाइम ले रहे हैं तो मैं यही रिकमेंड करूँगी, आप ऑनलाइन ना लेके ऑफलाइन ऑफलाइन मार्केट में जाके इसको अपने लिए परचेज़ करें। उसमें वहाँ क्योंकि जो भी सेल्स गर्ल्स होती हैं उनको नॉलेज होती है कि किस स्किन टोन के साथ कौन सा शेड जाएगा, और अगर आप फिर भी वहाँ पे थोड़े से क्लियर नहीं है कि ये टोन जाएगा तो उसको थोड़ा सा निकाल के अपने हैंड पे आप इस टाइप से ब्लेंड करके देख सकते हैं। अगर वो ब्लेंड हो रहा है, आपकी स्किन टोन के साथ मैच हो रहा है तो वो आपके लिए परफेक्ट है। और अगर फर्स्ट टाइम ले रहे हैं तो आप ज़रूरी नहीं है कि आप बड़ा पैक लें, छोटे पैक लेके आप ट्राई कर सकते हैं। नाउ जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो फोर इन वन होने वाला है। थ्री इन वन आपने बहुत सुना होगा, बट जो मैं शेयर कर रही हूँ वो उसका काम है चार कामों को एक साथ वो कर लेगा। वो है स्विस ब्यूटी का डो पैलेट जो मैंने नायका से परचेज़ किया था। ये काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसके शेड इतने अच्छे हैं कि इससे आपके चार काम इजीली हो जाएंगे ओनली वन प्रोडक्ट के साथ। और ये है हमारा जीरो टू नंबर का। इसमें जब आप जाएंगे नायका में इसको परचेज़ करने के लिए तो आपका स्विस ब्यूटी के काफ़ी सारे ऐसे मिनी पैलेट आपको मिल जाएंगे, बट ये जीरो टू करके है जिसमें आप, मैं आपको अगर शेड दिखाऊं, पैलेट में आपको नाइन शेड मिलने वाले हैं। एक थोड़ा सा ब्राउनिश है, इसमें दो शेड है, लाइट भी है डार्क भी है, जिससे अपनी आईब्रो फिल कर सकते हैं। Then बीच में जो है थोड़ा सा शिमरी टाइप का है तो आई मेकअप के लिए काफ़ी अच्छा है। ये बिल्कुल आपका हाइलाइटर का काम करता है। इसका मैं आपको एक बार पिगमेंटेशन दिखा देती हूँ। बहुत अच्छी इसकी पिगमेंटेशन है, इजीली ब्लेंड हो चुका है। देखिए इससे इसको आप आई मेकअप की तरह आप शेडो में भी यूज़ करते हैं, और अगर हाइलाइटर आप लगाते हैं तो बिल्कुल हाइलाइटर की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और पार्टीज़ में हाइलाइटर काफ़ी आजकल ट्रेंड में भी है, तो आप इसको बिल्कुल इस तरीके से लगा के इजीली ब्लेंड हो चुका है, आप देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट है ये थोड़ा सा लाइट है तो इसको अगेन आप आई शेडो के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये आपके पिंकिश में थ्री शेड हैं, थोड़ा सा लाइट अलग अलग शेड हैं, तो उनको आप ब्लश की तरह यूज़ कर सकते हैं। ब्लश का काम भी आपका इसका इजीली हो जाएगा। Then को नाइन शेड मिलने वाले और नाइन शेड आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं क्योंकि इसमें आपका कंटोर का काम भी हो जाएगा, इससे आपका हाइलाइटर का, इन इन तीन से आप ब्लश का काम कर सकते हैं एंड इसी से आपका आपकी जो ये आईब्रोज हैं इनको फिल कर सकते हैं। तो ये पैलेट ऐसी है जिसमें बहुत अच्छा शेड मिलने वाले हैं और इन की हेल्प से आपका तीन से चार काम सिंगल वन पैलेट से हो जाएगा। अगर इसकी मैं बात करूं तो इसका है, नंबर है Swiss beauty shadow palette zero two. इसको आप ऑर्डर कर सकते हैं एंड इसका प्राइस ओनली है टू ट्वेंटी नाइन रुपीज़, मतलब टू ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में आपके चार काम होने वाले हैं। आपको कोई भी चीज़ पे अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है कि आपको अपने आईब्रोज़ के लिए अलग लेना है, ब्लश के लिए अलग लेना है, आई मेकअप के लिए हाईलाइटर अलग से लेना है। उससे अच्छा है कि अगर आप बिगनर हैं और आप चाहते हैं कम खर्चे में आपका अच्छा काम हो जाए तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। और जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है लिपस्टिक। और अगर हम लिपस्टिक ना लगाएं तो हमारा जो ऑल ओवर मेकअप होता है कहीं ना कहीं इनकम्प्लीट लगता है। बट लिपस्टिक लगाने से पहले ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी लिप्स की केयर करें, उन्हें बिल्कुल भी फटने ना दें और अगर फटे हुए हैं तो उन पर रेगुलर आप एक अच्छा सा लिप बाम यूज़ करें। हमेशा यूज़ करती हूँ अपना बायोटिक का लिप बाम जो काफ़ी अच्छा है। ये काफ़ी मतलब मैं ये कहूँ इतना स्मूथ है और जब भी मेरे मुझे लगता है कि मेरे होंठ थोड़े से ड्राई हो रहे हैं, फटे हुए हैं, तो मैं रात को सोने लेती हूँ, अगले दिन मॉर्निंग में मेरे लिप्स बिल्कुल भी बिल्कुल ठीक हो चुके होते हैं। तो इसलिए मैं हमेशा ये लिप बाम काफ़ी टाइम से मैं बायोटिक के प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ, स्पेशली लिपस्टिक और लिप बाम के लिए, और काफ़ी अच्छा है, क्वांटिटी काफ़ी अच्छी है एंड इससे काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं। जो मेरे बहुत बार मेरी ड्राइनेस रहती है मेरे लिप्स में, कुछ टाइम बाद वो फटे फटे से हो जाते हैं तो दिखने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। उसके लिए हमेशा लिपस्टिक से पहले अपने अपने लिप्स में आप लिप बाम ज़रूर लगाएं। उसके बाद मैं जो यहाँ पे लिपस्टिक आप लोगों के लिए सजेस्ट करूँगी, अगर आप न्यूली ब्राइड हैं तो मैं यही कहूँगी कि आप हमेशा ब्राइट कलर लें, पॉपअप कलर लें, जैसे आप magenta pink, fuchsia pink, hot pink, red के शेड होते हैं जो चेरी रेड होता है, रोज़ रेड होता है, वो उस टाइप के शेड आप ले सकते हैं, क्योंकि न्यूली ब्राइड में जो पॉपअप कलर्स होते हैं वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अगर आपको नाइट लाइट शेड पसंद है, न्यूड शेड पसंद है तो बिल्कुल आप एक दो उसको भी रख सकते हैं, बट ये जो कुछ ब्राइट कलर है उनका अपने पास कलेक्शन बिल्कुल रखें। यहाँ पे मेरे पास दो डार्क शेड हैं जो मैं आपके साथ बिल्कुल शेयर करूँगी, क्योंकि क्योंकि इनका शेड काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे है बायोटिक की जो फर्स्ट है मेरी, ये है pretty poison P six zero seven. इसका शेड मैं आपको करके दिखा देती हूँ। ये थोड़ी सी हॉट पिंकिश है, बहुत अच्छा शेड है एंड अगर आप न्यूली ब्राइड है तो बिल्कुल आप इसको ले सकते हैं। Then next है creamy cup N six zero six, ये भी अगेन बायोटिक की है। ये कुछ रेडिश में है, ये दो इसके शेड हैं। इस टाइप के जो भी जितने भी ब्राइट शेड होते हैं आप अपने पास थ्री टू फोर कलेक्शन ज़रूर रखें, क्योंकि जब भी आप ट्रेडिशनल पहनेंगे अगर आप ऊपर से उसके कोई भी न्यूड शेड लगाते हैं तो आपके जो फेस का ग्लो है वो कहीं ना कहीं हाइड हो जाता है। बट अगर आप ट्रेडिशनल पहन रहे हैं आपका कोई, क्योंकि शादी के बाद मोस्टली जितनी भी ब्राइड्स होती हैं वो ब्राइट कलर सेलेक्ट करती हैं, क्योंकि घर वाले आपको लाइट शेड नहीं पहनने देंगे। तो जब भी आप डार्क अपना कोई भी ड्रेस पहन रहे हैं, कोई भी आउटफिट पहन रहे हैं, जब जब आप उनके साथ पॉपअप लिपस्टिक अपने लगाएंगे तो उनसे आपका जो लुक है और भी ज़्यादा अच्छा दिखेगा और भी ज़्यादा आप सुंदर लगेंगे। तो बिल्कुल शादी के लिए जब आप शॉपिंग करेंगी तो कुछ कुछ अपने जो डार्क कलर्स की लिपस्टिक होती हैं वो भी अपने makeupkit में ज़रूर डालें। नाउ नेक्स्ट प्रोडक्ट है काजल और आईलाइनर। अगर काजल की बात करें तो काजल हर किसी को लगाना आता है, बहुत कम गर्ल्स होंगी जो काजल नहीं लगाती हैं, अदरवाइज़ सारी गर्ल्स को काजल लगाना भी आता है, वो काफ़ी टाइम से रेगुलर यूज़ भी करती हैं। बट आईलाइनर एक ऐसी चीज़ है कि हर गर्ल्स नहीं लगा पाती हैं, क्योंकि स्पेशली जो लिक्विड आईलाइनर्स होते हैं उनको लगाना थोड़ा सा बार बार जब हम ट्राई करेंगे तभी हम उसमें परफेक्ट हो पाते हैं। अगर इसलिए अगर आप बिगनर हैं, आपने आज तक कभी आईलाइनर लिक्विड वाला ट्राई नहीं किया है और आप लेना चाह रहे हैं तो बिल्कुल आप जो आईलाइनर्स आते हैं वो आप ट्राई कर सकते हैं। अब इसमें भी काफ़ी वैरायटी आती है, कलरफुल आजकल काफ़ी आईलाइनर चल गए हैं, ग्रीन में, ब्लू में, वाइट में ये आईलाइनर आपको मार्केट में मिलेंगे। बट अगर आप न्यूली ब्राइड हैं, आप अपने किट के लिए ले रहे हैं तो बिल्कुल आप ब्लैक के साथ जाएं, क्योंकि ब्लैक एक एवरग्रीन कलर है जो आपके हर आउटफिट के साथ आप अगर लगाएंगे तो आपको परफेक्ट लगेगा। बट अगर आप किसी ट्रेडिशनल के साथ ब्लू या ग्रीन आईलाइनर लगाएंगे तो बिल्कुल भी दिखने में भी नहीं अच्छा नहीं लगेगा और आपके लुक को कहीं ना कहीं वो ख़राब करेगा। तो हमेशा अपने पास ब्लैक काजल और ब्लैक आईलाइनर ज़रूर रखें ताकि आप जब भी उसको लगाएं तो आपका एक लुक परफेक्ट लुक निकल कर आए। तो गर्ल्स आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और कोई भी किसी भी रिलेटेड वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं मुझसे तो बिल्कुल आप कमेंट करके मुझे सजेस्ट कर सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो उसी के ऊपर बनाई जाएगी। तो जल्दी लेकर आऊँगी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए bye bye and take care.